हाय, मैं हूं naxatra meuva, welcome to my YouTube channel. आज का जो वीडियो है वो बहुत ही स्पेशल होने वाला है बिकॉज मैं एक ऐसा क्लिप शेयर करने वाला हूं मेरी लाइव इवेंट का, जो देखकर आप अपने सारे पब्लिक स्पीकिंग के फियर को दूर करने वाले हैं। ये एक ऐसा क्लिप है जहां पर जितने भी लोग वहां पर बैठे हैं, अप्रोक्सीमेटली 50 पीपल आर देयर, उन लोगों ने 1.5 लाख से भी ज्यादा उसकी कीमत चुकाकर वहां पर बैठे हैं। सो यू कैन अंडरस्टैंड कि इसकी वैल्यू कितनी ज्यादा है। सो मेक श्योर कि आप अंत तक इस वीडियो को देखें because there are lot of valuable content जो आपको मिलने वाला है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, make sure to hit the subscribe button और बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। Let's go. सबसे पहला सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, दैट इज ब्रीदिंग। प्राण शक्ति जिसे कहा जाता है, प्राण शक्ति। सो सिंपल सा नियम है, जब आप ब्रीदिंग को कंट्रोल करते हैं तब आपका माइंड कंट्रोल होता है, और जब आपका माइंड कंट्रोल होता है तब आपकी स्पीच जो है वो कंट्रोल होती है। नाउ यहां पर आप में से बहुत सारे लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा कि आपका दोस्त कोई रात को फोन करता है एंड ही इज लाइक कि यार, अरे यार तुझे पता है, अरे यार मेरे साथ तो ऐसा हो गया ना, उसने ऐसा कर दिया, मेरा इतना प्रॉब्लम हो गया, मैं क्या बताऊं। आप उसको क्या बोलते हैं उस वक्त? पहले भाई, पहले गहरी सांस ले लो, पहले रिलैक्स हो लो, पानी वानी पी लो, बाद में बात करो। जो एमेच्योर स्पीकर्स होते हैं ना, वो भी सेम गलती करते हैं कि जब वो स्टेज पर आते हैं ना, वो तुरंत बोलना शुरू कर देते हैं, like hi I am so excited, आज मैं अपने ऑडियंस कहती है रिलैक्स, शांत हो जाओ, पानी P low. So the best speakers are कि जो रिलैक्स होते हैं। और स्पीच को रिलैक्स करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है यहां से माइंड को रिलैक्स करना, और माइंड को रिलैक्स करने के लिए पावरफुल रास्ता है वो है आपका ब्रीदिंग। सो सब लोग बाबा रामदेव जी को याद कीजिए and take a deep breath, एक गहरी सांस लीजिए एंड जस्ट रिलैक्स। एक गहरी सांस लीजिए अगेन एंड रिलैक्स, गहरी सांस लीजिए एंड रिलैक्स। जब भी आप स्टेज पर जाए, टेक 3 डीप ब्रेथ्स और बाद में आप अपनी स्पीच को शुरू करें। इसका मतलब ये नहीं है कि स्टेज के ऊपर आने के बाद आप आ चुके हैं एंड यू आर लाइक एक मिनट हाँ तुम प्लीज, एंड एवरीबॉडी इज थिंकिंग क्या हो रहा है। This is pre venue, pre stage performance जो है वो आपको करना है। सो जाइए बाहर, take a deep breath. If you are, if you are, if you love pranayama तो कपालभाति कर सकते हैं, अनुलोम विलोम कर सकते हैं, डू एनीथिंग जो आपका ब्रीदिंग को चेंज करे। बट आपने देखा होगा जब आप गुस्सा होता है, जब आप, uh, स्ट्रेस में होते हैं, आपका ब्रीदिंग कैसा हो जाता है? फास्ट। आप डॉग को देखिए, और यही कारण है कि डॉग अच्छे पब्लिक स्पीकर नहीं होते हैं।
अब जो लोग यहाँ पर कितने लोगों ने मेरे प्रोग्राम्स अटेंड किए हैं पहले? ऑलराइट, ओके। जिन लोगों ने अटेंड नहीं किए हैं उन लोगों को बता दूं, मेरे कुछ जोक्स जो हैं वो आपको बाद में शायद समझ में आएंगे। सो, मेरे प्रोग्राम्स जो होते हैं वो काफ़ी सीरियस रहते हैं, मैं सीरियसली पढ़ाता हूँ, सो मेक श्योर कि सो बाजू के लोगों की हेल्प करें। तो क्या कर सकते हैं आप ब्रीदिंग के लिए? पहली चीज डीप ब्रीदिंग आप कर सकते हैं जब भी आप स्टेज के ऊपर जाते हैं। And the best way to do is is अगर आप रियल लाइफ में भी जब किसी के साथ बात करते हैं वन टू वन, अगर रियल लाइफ में भी इमेजिन कि आप उसी तरीके से बात करें, तो अगर शांति से आप बात करें, रिलैक्स होकर बात करें, तो स्टेज पर आपको एक्टिंग नहीं करनी पड़ेगी। कितने लोगों ने एक्सपीरियंस किया है कि जब आप स्टेज के ऊपर जाते हैं you have to become different person, और जब आप डिफरेंट पर्सन बन जाते हैं लगता है लोगों की यार ये एक्टिंग कर रहा है, ये फेक लग रहा है। बेस्ट स्पीकर्स जो होते हैं वो रियल लाइफ में भी अच्छे स्पीकर्स हैं, और सिर्फ जब स्टेज के ऊपर आते हैं तो वो उसे एम्पलीफाई करते हैं। दे एम्पलीफाई जो उन्होंने, अ, जो बोलते हैं, जो उनकी स्टाइल है वो। सो डीप ब्रीदिंग कीजिए। And second is very powerful, वो है कपालभाति आपको करना है। If you practice regularly, अगर आपने ब्रीदिंग दिन के दौरान मैच कर लिया ना, तो जब स्टेज पर जाएंगे तब भी आप मैनेज करने वाले हैं। तो सिंपल चीज है, अगर आपका ब्रीदिंग ठीक, मेरे साथ कीजिए सब लोग, अगर आपका ब्रीदिंग ठीक, जस्ट do the action, अगर आपका ब्रीदिंग ठीक तो आपका ये ठीक, और अगर ये ठीक तो आपका ये भी ठीक। So it starts with your breathing. Content बाद में आता है। देखो कंटेंट तो आप लोग बहुत प्रिपेयर करते हैं, मुझे पता है, लेकिन जब स्टेज के ऊपर जाते हैं तो वो इवापोरेशन हो जाता है, बाष्पीभवन जिसे कहते हैं, कंटेंट चला गया। कितनी बार हुआ है आप अंताक्षरी खेल रहे होते हैं, आपके ऊपर आया म, और इतना प्रेशर आया, अरे गाना म से गाना, इतना प्रेशर आ गया है वो सारा म निकल गया आपका। और जैसे ही सामने वाले के ऊपर म आया वो सारे गाने याद आ गए। That's called performance pressure. So जब आप और किसी बहुत एक, you know एक बहुत ही ज्ञानी आदमी ने कहा है कि ये कॉलेज है, प्रेशर कुकर नहीं। थ्री इडियट्स मूवी में आमिर खान ने कहा है। सिमिलरली ये जिंदगी है, ये, ये प्रेशर कुकर नहीं है। सो प्रेशर मत लो। एक मैं दो वर्ड आपको देना चाहता हूं, वो सूत्र आप हमेशा याद रखो अगर आप अच्छे स्पीकर बनना चाहते हैं। जानना चाहोगे वो क्या है? मेरे साथ बोलिए, just chill. That's where when you when you are just there to chill, अगर आपके माइंड में अगर आप चिल कर रहे हैं, if you are just there to relax, तो आप देखेंगे आपका परफॉर्मेंस अच्छा होने ही वाला है। आप किस, यहां पर कितने ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि यार जब मैं दोस्तों के साथ बात कर रहा हूं तो बहुत ही आराम से कर लेता हूं, लेकिन जब मैं नए लोगों के सामने जाता हूं तो बात नहीं कर पाता हूं। How many of you felt that? Difference क्या है, कोई मुझे बताएगा? What is the difference between talking to a friend और स्टेज पर या अनजान लोगों के साथ बात करना? डिफरेंस क्या है?
Yes, so fear of being जज कि लोग हमें जज करेंगे। और इस दुनिया में हम कहते हैं ना कि लोगों को जज नहीं करना चाहिए, नहीं, लेकिन जब आप रूम में आते हैं ना, आप भी अपने ग्रुप में, अच्छा ये ये है, ये वो लग रहा है। वी जज एवरी सेकेंड, वी जज। So fear of being जज। सेकेंड चीज जो आपको फॉलो करनी है वो है is something called victory physiology. Victory physiology, इसका मतलब क्या है? सिंपल है, हमारा माइंड और हमारा बॉडी जो है ना एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, और इसलिए अगर आप एक अच्छे स्पीकर बनना चाहते हैं तो वो तब तक नहीं होगा जब तक आपका बॉडी लैंग्वेज कॉन्फिडेंट या पावर वाला नहीं होगा। So if you if if your body is like this, you can not feel confident. अगर आपका बॉडी, आपके शोल्डर्स डाउन है, अगर आपका बॉडी वीक है, तो आप कॉन्फिडेंट फील नहीं करेंगे, you will feel lazy. इसलिए मैं कहता हूं कि फिट भारत को फॉलो करो, वर्कआउट करो, डाइट करो, because when you feel good, जब आप अच्छा फील करते हैं तब आप अच्छा करते भी हैं। सो फिजियोलॉजी, इसका मतलब है, सिंपल है। मैं अब एक इंसान के बारे में आपको बताना चाहता हूं, आप सब लोग लिख लीजिए, वो प्रेजेंटेशन में नहीं है। उनका नाम है Amy Cuddy, A M Y space C U double D Y, Amy Cuddy. वो एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट है और वो इसके बारे में बहुत बात करते हैं। आपको बताएं, स्टेज ऊपर आने के लिए C U double D Y, stage के ऊपर आने के लिए आपके अंदर एक हार्मोन चाहिए, और वो हार्मोन कहा जाता है जो मेल में होता है ज्यादा, दैट इज कॉल्ड टेस्टोस्टेरोन। जब आप स्टेज के ऊपर आते हैं, you need more testosterone जो नॉर्मल लोगों का है। सो, और फीमेल में जो हार्मोन रहता है, फेमिनिन जो हार्मोन हार्मोन है वो है एस्ट्रोजन। इसलिए आप देखिए पहले से जो स्पीकर्स रह चुके हैं वो ज्यादा मेल है कि फीमेल है, बट देख अभी जो है वो चेंज हो रहा है, धीरे धीरे आप देखेंगे फीमेल स्पीकर्स भी ज्यादा आ रहे हैं। सो एस्ट्रोजन जब क्यों बढ़ाना, कैसे बढ़ा सकते हैं, सिंपल है जो मैं यहां पर आपको दिखाना चाहता हूं। This is something called high power pose. High power pose का मतलब है जब आप एक अलग तरीके से खड़े रहते हैं, अलग तरीके से अपने पोस्चर्स को रखते हैं, यू विल सी कि आपके बॉडी में टेस्टोस्टेरोन बढ़ना शुरू हो जाता है। लेट अस ट्राई, ट्राई करते हैं, डेमो डेमो देते हैं। ठीक है, सभी लोग खड़े हो जाइए please, everyone please stand up. Alright, awesome. सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले क्या नहीं करना है, इमेजिन कि आप स्टेज के ऊपर आते हैं और आप इस तरीके से खड़े रहते हैं। दोनों पैर को इकट्ठा कर दीजिए प्लीज, दोनों पैर को इकट्ठा कर दीजिए। ओके, हाथों को ऐसे रख दीजिए, शोल्डर्स को डाउन कर दीजिए। Now you tell me how do you feel. लो, ठीक है, तो it starts with our feet, अपने पैर से शुरू होता है। तो पहले अपने पैरों को थोड़ा खुला कर दीजिए, वाइड स्टांस कर लीजिए। ओके, नी को थोड़ा स्ट्रेट कर लीजिए, यूज योर हाइट, ऐसे मत रखिए, नी को थोड़ा स्ट्रेट रखिए, चेस्ट को थोड़ा बाहर निकालिए। ओके, हाथों के ऐसे साइड पे रखिए पहले, टेक अ डीप ब्रेथ, और चिन थोड़ी थर्टी डिग्री आपकी अप रखिए।
And just have a little bit of smile. और थोड़ा मैं जब कहूं तब आपको हाँ करना है। Are you awesome? और अपने हाँ, यू नो, फेस को, हेड को नॉड करें। या या okay, how do you feel right now? Good, confident? लगता है कि अब तो स्टेज पर आ जाएंगे आराम से। So this is called power posing. <laughs> अपने लेफ्ट में कहिए यू आर ऑसम। सो ये प्लीज बैठिए, प्लीज बैठिए, have a seat. Yes sir.
आपने बोला थोड़ा हंसना चाहिए ना, तो उसमें आप ऐसे बता सकते हैं, यू चीज बोलो, चीज।
या चीज, या चीज, हाँ भूख लगी सर।
ऑटोमेटिक हो गया।
<laughs> चीज, ऑल राइट। सो पहला है वाइड स्टैंड में आपको खड़े रहना है, ठीक है। सो इससे आपके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ऐसा कहा जाता है कि अगर आप 20 सेकंड्स तक ये सारे पावर पोजिंग करते हैं, 20 सेकंड्स तक if you do it, you will see कि आप में वो चेंज आना शुरू हो जाएगा। सेकंड इज जो उसेन बोल्ट करते हैं, देखा आप लोगों ने उसेन बोल्ट को, या फिर कोई भी ओलंपिक्स में जब पहले नंबर पर आता है, वो पहली चीज क्या करता है बताएं? Victory pose, that's the victory pose. तो सब लोग करिए मेरे साथ, yes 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 yes. How do you feel now? अभी कैसा फील कर रहा है? अगेन ये स्टेज के ऊपर जाकर नहीं करना है। अगर आप अनिल कपूर हैं तो आप कर सकते हैं, दिन ना दिन दा, अदरवाइज आप नहीं कर सकते। सो दैट सेकंड जो है V pose, and second is hands on hips. So this is a little bit authoritative, तो आप लोग सभी लोग करिए, सभी लोग अपने, alright, if you can want to stand up you can stand up, alright, सभी लोग खड़े हो जाइए और अपने हाथों को ऐसे कमर पर रखिए, वाइड स्टैंड्स रखिए, शोल्डर्स ऐसे, ऑलराइट, चिन ऊपर, and just keep it like this for just 10 seconds and deep breathe करिए। ऐसे ही रखते हुए मुझे बताइए how do you feel right now? Powerful? Yeah, so that's called power posing. Alright, अपने बात प्लीज बैठिए, have a seat, have a seat. So this is something called power posing जो आप कर सकते हैं। तीन है जो मैंने अभी हमने बात की है। सो ये जब आप करते हैं 20 सेकंड तक, आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल धीरे-धीरे बढ़ना शुरू हो जाता है। The best way to increase your testosterone, किसी को पता है हमारा टेस्टोस्टेरोन इंप्रूव करने के लिए बेस्ट तरीका क्या है? ये जो पावर पोजिंग तो है ही है। Durvesh, do you know what's the best way to increase testosterone?
यस, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग जब आप करते हैं, लाइक स्क्वाट्स मारना, डेडलिफ्ट करना, जब आप ऐसी एक्सरसाइज करते हैं जो कंपाउंड मूवमेंट है, उससे आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़ता है। इसलिए यहां पर कितने लोग रेगुलर जिम में जाते हैं? How many of you go to gym regularly? Okay, आपको लगता है जब जिम में हिट करने के बाद आपको लगता है कि अरे यार अब तो कुछ भी कर सकता है। So that is called testosterone. It makes you do things. वो एक पावर वाला इमोशन है। And for male female both, वो दोनों आपको चाहिए। नाउ तीसरा सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, that is positive self talk. Positive self talk. So what do I mean by positive self talk? हम सब लोग अपने आप के साथ बात करते हैं, whether you like it और नॉट। लेकिन फर्क सिर्फ इतना होता है, आपने कहीं रास्ते पर किसी, अ, पागल आदमी को देखा है? देखा है? वो क्या, how do you know कि वो पागल है? ओके, फर्क सिर्फ इतना है कि वो जो बातें करता है उसकी बाहर निकल जाती है, हमारे अंदर रह जाती है। सो ज्यादा खुश कौन है? वो कि उसकी बाहर निकल गई। <laughs> वी कीप इट इनसाइड। और जैसे आप देखिए, जैसे इंसान की उम्र, उम्र होती जाती है धीरे धीरे, आप देखेंगे धीरे धीरे एक एक वर्ड बाहर निकलना शुरू हो जाता है। एंड कुछ समय के लाइक यू आर लाइक यार ये मैंने बोल दिया, सॉरी यार मैं सोच रहा था, I am really sorry. So हम सब लोग अपने आप के साथ बात करते ही हैं। तो ओनली थिंग इज, लोग, लोग हमेशा कहते हैं, when I was, uh, conducting beyond mind power workshop, sir ने नीश के बारे में बोला, तो सर माइंड पावर कर रहे थे, इसलिए मेरा नीश भी क्या था, माइंड पावर। तो मैंने बियॉन्ड माइंड पावर से वर्कशॉप शुरू किया था। तो बहुत सारे लोग आते थे कि how can I control my thoughts, मेरे थॉट्स को मैं कंट्रोल कैसे करूं? किसी कोई जानता है थॉट्स को कैसे कंट्रोल करना? लाइक ऐसा है कि जब आपको थॉट आया, आप यू आर लाइक अरे रुक जा दो मिनट प्लीज, रुक जा रुक जा रुक जा, लेकिन उतने में तो थॉट ने ट्रैवल कर लिया। How can you control the thoughts?
I think by letting it.
By letting it out. Okay, by letting it out, उसको जाने दो। यस यस सर, ब्रीदिंग पे ध्यान देना, ऑसम, ग्रेट, यस।
Distract
डिस्ट्रैक्ट करना, आप कुछ कह रहे थे, ब्रीदिंग करना, ओके, ऑब्जर्व करना, यस सर, रिवर्स गिनती करना, ओके, कैंसिल कैंसिल बोलना।
Cancel, cancel.
Let me tell you something, yes, right, awesome, जोरदार तालियां होनी चाहिए, राइट इट डाउन। थॉट्स को कंट्रोल करने की सोचते हैं तो problem is you can not control your thoughts. Write it down, सब कुछ कर सकते हैं, but the only thing is कि आप किस थॉट पर फोकस करना चाहते हैं। लाइक हम सबको नेगेटिव विचार आते हैं, लेकिन हम में से बहुत सारे लोग ये करते हैं कि वो नेगेटिव विचार आते हैं उसके ऊपर विचार करते हैं कि मुझे नेगेटिव विचार क्यों आते हैं।
और वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। इससे अच्छा है कि हम फोकस करें कि हमारे पॉजिटिव विचार कौन से हैं। सो पॉजिटिव सेल्फ टॉक का मतलब है अपने आप को ट्रेन करिए कि आप सिर्फ और सिर्फ अच्छे विचारों के ऊपर फोकस करें। When you are going on stage for the first time, तो आपके माइंड में क्या विचार चल रहा है, क्या होता है मुझे बताइए। What are the thoughts that goes into your mind?
First thing that comes to anyone's mind is what will go wrong? Where all can it go wrong?
Yes, what will go wrong. Okay, अगर आपके, आपके माइंड ने आपसे, आप, आप, अगर आपके माइंड ने आपसे पूछा या आपने अपने माइंड से पूछा व्हाट विल गो रॉन्ग, तो आंसर क्या मिलेगा?
I will not be able to speak. I will
क्या हुआ अगर मैं सब कुछ भूल गई तो? क्या हुआ अगर लोग मेरे ऊपर हंसे तो? क्या हुआ अगर, आ, मैं स्टेज पर गिर गया तो?
फियर आ जाएगा।
क्या हुआ उन लोगों ने मेरा पिंपल देख लिया तो? क्या हुआ अगर मैं स्टेज पर मेरा टमी दिख जाएगा तो? तो लेकिन मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं, तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा। So actually if you think about it, तो उससे कुछ नहीं होने वाला है। People are not there to see कि आप कैसे दिखते हैं या आपका कंटेंट कितना प्रिपेयर किया है। They are there to see कि आप कितना वैल्यू उनकी लाइफ में ऐड कर रहे हैं। And if you are able to add value, तो बाकी सारी चीजें जो है वो सेकेंडरी है। So self talk, first of all train yourself to ask positive questions. इसका मतलब क्या है? अगर आपने ये पूछा कि व्हाट कैन गो रॉन्ग, उसका पॉजिटिव सवाल क्या हो सकता है? What is the positive question जब आप स्टेज पर जाते हैं? Yes,
What will go wrong? Nothing will go wrong.
nothing will go wrong. Okay, awesome. Yes,
What are the things you, you ask yourself what will go wrong? You can say, what are the things that will go wrong? And then you can write it down and write it down.
right, awesome, awesome,
If you don't have any explanation, that means you're going wrong.
awesome, great, superb. Yes, yes ma'am.
What contribution I can be to others?
Alright, awesome, awesome question. That's a really good question. अगर आप पूछते हैं कि मैं क्या कंट्रीब्यूट कर सकती हूं, फोकस कहां पर है? कंट्रीब्यूशन के ऊपर। लेकिन जब आप पूछते हैं what can go wrong, what if I forget, तो सारे सवाल जो है वो आपके वैसे ही होने वाला है। Great answer, awesome. आपको सिर्फ यही सवाल पूछना है आप, अपने आप से, as a speaker, as a trainer, वो एक सवाल यही होना चाहिए, how can I serve my audience? मैं कैसे अपनी ऑडियंस को सर्व कर सकता हूं? जब आपका फोकस आपकी ऑडियंस के ऊपर है, आपके परफॉर्मेंस के ऊपर नहीं है, बिकॉज बिलीव, आप सिंगर या आप आर्टिस्ट नहीं है, आप एक ट्रेनर है। So even if, if you make a mistake, trainer mistake कर सकता है, सिंगर मिस्टेक।
और जब आप मिस्टेक करेंगे पीपल विल रियलाइज कि यार ये तो हमारे जैसा आदमी है, he is a, he is a person like us. So याद रखिए हमेशा, people connect with your authenticity, वो परफेक्शन के साथ कनेक्ट नहीं होता है। सो ये थे तीन सीक्रेट्स कि कैसे आप स्टेज फियर या पब्लिक स्पीकिंग फियर को ओवरकम कर सकते हैं। मेक श्योर कि अगर आपने इस वीडियो को एंजॉय किया है तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए and don't forget to subscribe. I will see you in the next powerful video.